हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो अवार यूटूब चैनल आलेनवन 2.0 तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूं सेक्सपीर के प्लेस के बारे में यानि वर्क्स के बारे में जो उन्होंने प्ले राइट लिखे हैं ड्रामा पोईटरी बगएरा तो इ लेकी सकते हैं और ऐगसेक्ट ऑडर अफडे अब टिकंपोजिशन एंड पर्फॉर्मेंस और शैक्स पीछ प्लेस इन डिफिकल्ट टू प्रोव यह निकी जो एगजक्ट शैक्सपीर स्वाच के जबेस्मा इप्लेर्श और पर्फॉर्मेंस डेट है वों प्रूब करना थ प्लेज वर फर्स्ट पर्फॉर्म्ड मतलब इसलिए जो डिस्प्यूट में यानि विवादत में आई जो चीजें हैं और किरम से लगाई गई हैं उनको और मतलब जो पर्फॉर्म की गई हैं पहले उनके सबसे मैंने यहां पर क्रोनोलीजिकर और में लिखा हुआ है तो सबस हेंरी फॉर्फ पार्ट फर्स्ट है यह 1589 में पर्फॉर्मेंस की गई थी और लिखी गई थी 1589 में मतलब पर्फॉर्मेंस और मतलब टाइम लगा था पर्फॉर्मेंस में 1589 से 1519 तक हां उसकी बाद हेंरी पार्ट फॉर्थ का ही है पार्ट का पार्ट सेकंड एंड थर्ड ये friends एक ही सन में लिखी गई थी 1519 से 1590 से 1591 ये दोनों एक ही साथ लिखी गई थी और एक ही साथ इनका performance किया गया था ठीक है उसके बाद है रिचार्ड थर्ड चौथे नम्मर की है फ्रेंट्स रिचार्ड थर्ड और जो पांचे नम्मर की है तक comedy of errors तो रिचार्ड थर्ड और the comedy of errors इनका भी फ्रेंट्स एक साथ ही इनका performance हुआ था एक तरह से हमका है 1594 से 1593 तक 1592 से 1593 तक 1592 से 1593 था ठीक है फ्रेंट तो चौथा और पांचमा साथ में performance किया गया था उसके बाद है शिक्स नम्मर का टाइटस एंड्रोनिक्स टाइटस एंड्रोनिक्स यह 1593 में performance किया गया था 1593 से 1594 तक टाइटस एंड्रोनिक्स एंड टेमिंग आप स्रिव यह दोनों को भी साथ में performance किया गया था 1593 से 1594 तक 1593 से 1594 तक टाइटस एंड्रोनिक्स टेमिंग आप स्रिव उसके बाद है Tech normal The two gentlemen Of Verona The two gentlemen Of Verona The loves, leavers lost And Romeo and Juliet ये three Air France Eight, Nine or Ten इनका Friends đội Performance की date वो सेम है Fifteen 94 से 1595 1594 से 1595 किसकी The two gentlemen of Verona Lops, lavers lost रोमियो और जूलिट आपको फ्रेंट्स मेरी तरह रिपीट करना है उसके बाद है रोमियो और जूलिट यानि टैम नमबर के बाद 11 और 12 11 और 12 रिचार्ड सेकंड उपर फ्रेंड्स हमने देखा था रिचार्ड थी वह 1590 से 1591 तक पर्फॉर्मेंस की गई थी आप देख सकते यह उपर यह रिचार्ड फ्रेंट फिप्टि नाइन टी सूंट्न तू से 1593 तक और यह यहां पर है रिचार्ड सेकंड यह 5095 से 5096 तक और एक आम मिट समर नाइट्स ड्रिम यह भी सेम है 1595 से फिप्टिन नाइट्स तक 1595 से 5096 तक इसको पर्फॉर्मेंस किया गया था आप मिट समार नाइट स्टीम एंड रिचार्ड सेकंड यानि 11 और 12 नमर की ठीक फ्रेंट्स आप उसके बाद हम आपको 12 के बाद 13 नमर पर सीधे दिखाते हैं यह फ्रेंट्स हमारा 13 नमर 13 नमर की एक किंग जॉन और 14 नमर की सब्सक्राइब की है 13 और 14 नमर की एक किंग जॉन 1596 से 1597 तक दमार्चेंट आफ वेनिसा 1596 से 1597 तक एक ही यह में टू-टू प्लेस टू-टू प्लेस लिखे गाए परफॉर्मेंस किये गए उसके बाद 15 नमर का दहता हैं री फॉर्ट पार्ट फस्ट दा हैं री फॉर्ट प पार्ट फस्ट और पार्ट सेकंड फॉर्ट के एक साथ लिखे गाए थे 1597 से 1598 तक 1597 से 1598 तक यानि 15 और 16 नमर के इनके प्लेस थे वर्क्स थे उसके बाद 17 और 18 नमर के वो भी एक साथ लिखे गाए कौन-कौन से हैं अच एड़ बाउट नथींग एंड हैंड रीपिप्ट मच एड़ बाउट नथींग फिप्टी नाइट से 1599 एंड फिप्टी नाइट से 1599 तक ठीक है इसकी बाद अब फ्रेंट्स नोट करते जाएं क्योंकि यह बहुत ही इंपोर्टेंट वर्क्स हैं जो सेक्सपियर की एब्री एक्जाम यूजी सीनेट बगएरा में पूछे जाते हैं उस्ते जुलियस सीजर 1599 से 16 तक है 1599 से 16 जुलियस सीजर एज यू लाइक इट और ट्विल्ट नाइट यह फ्रेंट्स एक ही सन में लेकिगा फिप्टी नाइट नाइट से 16 जुलियस सीजर कौन-कौन से ह लाना है ताकि आपको learn हो जाएं हलकिफोल की उसके बाद है हैं यह फ्रेंट्स एम्रे में भी आती है छे ट्वेल्थ नाइट सिक्स्टीन से सिक्स्टीन बन जे हैमिलेट के साथ में लिखा गया था पर्फॉर्मेंस किया गया था ठीक है उसके बाद है 1525 नंबर का हमारा फ्रैस ऑल्स बैल यानि अंत बला तो सब बला ये फ्रैंट से कहावत भी है हिंदी में हमारे तो यही वाद इसमें लिखी गई है ऐल्स बैल दाट एंड्स बैल 1602 से 1603 तक इसको पर्फॉर्मेंस किया गया था कब 1602 तो 1603 ऑल्स बैल डाट एंड्स बैल वसके बाद है 26 नंबर का मीजर फोर मीजर और और अट अथेलो यह साथ में पर्फॉर्मेंस किगा थी कब 1604 से 1605 तक 1605 से 1605 तक 1604 से 1605 तक 1604 से 1605 तक अधर मीजरी पर मीजर और गया युक्ष्ट ऑद है इसके वाद किंग लियर किंग लियर 1605 से 1606 तक ओधैलो के बाद किंग लियर और मेकबथ इन दोनों को साथ में परफॉर्मेंस किया गया था तो यहां देख सकते हैं अब थर्टी नम्मर का है वो एंटोनी एंड कॉलियो पेट्रा कॉलियो पेट्रा है 1606 से 1607 तक performance किया गया था उसकी बाद next one है Coriolanus 1607 से 1608 तक and time of Athens 1607 से 1608 तक इसको performance किया गया था ठीक है उसकी बाद है next 33 नम्मर का Pericles Pericles 1608 में और 1609 में performance किया गया था और एक membrane line campaigns line है 1609 से 1610 तक इसको performance किया गया था 35 नमर का है The Winters Tale The Winters Tale 1610 से 1611 तक इसको performance किया गया था उसके बाद the Tempest है 1611 से 1612 1611 से 1612 तक ожал का 차량 ज़िए न kamuya कि स्लेवस में सम्मेले थे हैं उसके बाद है है हैं तो नोवल किन्समें तो नोवल किन्समें दा टू नोबल किन्समें दा टू नोबल किन्समें 1612 से 1613 तर यह प्रेंट्स टोटल 38 नोबल थे इनके जो प्लेज थे वैक्स थे जो विलियम सेक्सपियर के दौरा लिखे गए थे आई होप आपको वीडियो अच्छे लगेगा और अगर फ्रेंट्स अच्छे लगे वीडियो तो जल्दी से से सेर कर दीजी सेब्सक्राइब कर दीजी हमारे चैनल को तब तक के लिए थेंक्स पर वाचिंग कीप लाफिंग थेंक्ट्यू